क्या RJD 23 मार्च को विधानसभा मार्च निकाल पाएगी? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कैसे ममता बनर्जी पर निशाना साधा और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत के फटी जींस वाले बयान पर क्या कहा, आज इन्हीं कुछ महत्वपूर्ण व मुख्य खबरों की चर्चा करेंगे SaraSach पर। नमस्कार, आदाब, मैं मारूफ मेनन रहमानी। हमारे न्यूज़ वीडियोस को देखने के साथ साथ लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए शेयर करें और हाँ, हमारे यूट्यूब चैनल SaraSach को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए नज़र डालते हैं आज की बड़ी खबरों पर। RJD की ओर से 23 मार्च को आयोजित होने वाले विधानसभा मार्च की तैयारी तेज हो गई है। जिला स्तर पर नुक्कड़ सभाओं का आयोजन किया जा रहा है। जिला प्रशासन से अनुमति मांगी गई, लेकिन अनुमति नहीं दी गई है। विधानमंडल का बजट सत्र जब चल रहा होता है तो ऐसे भी 144 धारा लगी रहती है। इस सब के बावजूद राजद ने तय किया है कि वो विधानसभा मार्च करेगा। राजद महासचिव निराला यादव ने बताया कि इसमें नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी भाग लेंगे। पुलिस की भरसक कोशिश होगी कि विधानसभा मार्च को गांधी मैदान के पास ही रोका जाए, लेकिन अगर राजद के कार्यकर्ता जिद पर अड़े तो पुलिस से भिड़ंत तय है। विधानमंडल का सत्र 24 मार्च तक चलना है। कोरोना का ग्राफ लगातार बढ़ रहा है, आंकड़े कम ज्यादा हो रहे हैं, जो संकेत ठीक नहीं दे रहे हैं। पटना में हर घंटे कोरोना संक्रमित एक नए मरीज मिलने का ग्राफ है। शुक्रवार को 24 घंटे में 25 नए मामले सामने आए। इसमें हैदराबाद से पटना आए एक युवक में भी संक्रमण की पुष्टि हुई। शुक्रवार को बिहार में 90 नए मामले आए हैं, जिसके बाद प्रदेश में एक्टिव मामले 436 पहुंच गए, जबकि ये आंकड़ा गुरुवार को 405 था। कोरोना को लेकर संभावित सीएम की समीक्षा का असर अब जांच पर दिखने लगा है। बिहार विधानसभा चुनाव में मिली करारी हार के बाद लोक जनशक्ति पार्टी बदलाव की तैयारी में है। ये बदलाव प्रखंड स्तर से लेकर प्रदेश स्तर तक होगा। इसके लिए हाल ही में कार्यकारी अध्यक्ष की जिम्मेवारी मिलने के बाद से पूर्व विधायक राजू तिवारी ने अपना खाका तैयार कर लिया है। इनके प्रस्ताव पर LJP सुप्रीमो चिराग पासवान ने भी अपना मोहर लगा दिया है। संगठन में 60 से 70 फीसदी तक बदलाव किया जाएगा। अधिक से अधिक युवाओं और महिलाओं को जिम्मेवारी वो पार्टी के अंदर महत्वपूर्ण पद दिए जाएंगे। पार्टी को मजबूत करने के लिए सबसे पहले बूथ स्तर पर काम किया जा रहा है। हर बूथ पर महिलाओं को जोड़ने के साथ ही एक दो महिलाओं को वहां की महत्वपूर्ण जिम्मेवारी सौंपी जाएगी। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के बाद लोगों को सावधानी बरतने की जरूरत है, लेकिन भाजपा सांसद सुशील मोदी और रामकृपाल यादव को लगता है मास्क पसंद नहीं है। वो लोगों को कोरोना संक्रमण से बचने के लिए मास्क पहनने, सैनिटाइजर इस्तेमाल करने और सोशल डिस्टेंसिंग का संदेश दे रहे हैं, लेकिन खुद ही मास्क से दूरी बना रखी है। भाजपा प्रदेश कार्यालय में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम के आयोजन के दौरान राज्यसभा सांसद सुशील मोदी और पाटलिपुत्रा सांसद रामकृपाल यादव समेत कई नेता बिना मास्क के नजर आए।
बिहार विधानमंडल के बजट सत्र का उन्नीसवां दिन भी हंगामेदार रहा। शुक्रवार को विधानसभा की दूसरी पाली की कार्यवाही शुरू होते ही पुलिस अधिनियम बिल 2021 को लेकर विपक्ष ने जमकर हंगामा किया। नारेबाजी करते हुए विपक्ष के विधायक वेल में पहुँच गए। कई सदस्य आसन की ओर बिल की प्रति फाड़ कर फेंकने लगे। इस दौरान विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा ने चेतावनी देते हुए कहा कि गलती मत कीजिएगा, मेरे तरफ उंगली मत दिखाइएगा। विपक्षी सदस्यों के शांत नहीं होने पर अध्यक्ष ने विधानसभा की कार्यवाही मंगलवार 11 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया। बंगाल में विधानसभा चुनाव के पहले फेज की वोटिंग की तारीख नजदीक है। ऐसे में वहाँ चुनावी घमासान चरम पर है। इसी सिलसिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज खड़गपुर में चुनावी जनसभा की। मोदी ने बंगाल में विकास और भ्रष्टाचार के मुद्दों को लेकर टीएमसी और मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर जमकर निशाना साधा। मोदी ने सोशल मीडिया डाउन होने से लोगों के बेचैन होने का उदाहरण देकर ये मैसेज देने की कोशिश की कि बंगाल में तो 50 साल से विकास और सपने ही डाउन हैं। पश्चिम बंगाल में तीसरी बार सत्ता में वापसी करने के लिए मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पूरा जोर लगा रही है। शनिवार को हल्दिया में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने भाजपा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि नोटबंदी से लेकर बैंक बंदी तक मोदी ने देश की इकोनॉमी को बर्बाद किया। जल्द ही वो हल्दिया पोर्ट को भी बेचने की बात करेंगे। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार सरकारी कंपनियों को बेचने में लगी हुई है। भाजपा सिर्फ अपना भला सोचती है, देश का नहीं। हम बंगाल में CAA और NRC लागू नहीं होने देंगे। बंगाल में भाजपा की हार तय है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव शुक्रवार को देर रात अचानक कन्नौज पहुँचे। यहाँ उन्होंने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत के फटी जींस वाले बयान पर जमकर निशाना साधा। अखिलेश ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के लोग फैशन क्या होता है ये नहीं जानते। इनका बस चलेगा तो एक दिन पिज्जा और बर्गर भी बंद करवा देंगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने शुक्रवार को भारत दौरे पर आए अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन से मुलाकात की। दोनों देशों के प्रतिनिधि मंडलों के बीच विज्ञान भवन में मीटिंग भी हुई। इसके बाद दोनों नेताओं ने संयुक्त बयान जारी किया। सबसे पहले राजनाथ ने कहा कि मुझे ये कहते हुए खुशी हो रही है कि ऑस्टिन और उनके प्रतिनिधि मंडल के साथ हमारी व्यापक और उपयोगी बातचीत हुई। असम के चुनावी घमासान में राहुल गांधी ने भी मोर्चा संभाल लिया है। डिब्रूगढ़ के लाहोवाल में गुरुवार को राहुल ने कॉलेज स्टूडेंट्स से बात की। इस दौरान उन्होंने बेरोजगारी, किसान और CAA पर बात की। उन्होंने कहा कि अगर देश के प्रधानमंत्री से लोग दिल खोलकर बात नहीं कर सकते तो कोई ना कोई कमी तो होगी। हर भाषा और धर्म के बीच में जो खुली बात होती है उसे हम लोकतंत्र कहते हैं। उन्होंने कहा कि अगर आप दिल्ली जाओगे तो अपनी भाषा नहीं बोल पाओगे। नागपुर में एक शक्ति पैदा हुई है, वो पूरे हिंदुस्तान को कंट्रोल करने में जुटी हुई है। ये थी आज की दस बड़ी खबरें। देखते रहिए Sara Sachh.